Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग एल्कलाइन बैटरीज के बारे में पढ़ेंगे कि एल्कलाइन बैटरीज क्या है और मेनली हमको फोकस करना है Nickel Cadmium Battery के ऊपर। Nickel Cadmium Battery तो क्या है, एल्कलाइन battery सामान्यतः Nickel आयरन battery तथा Nickel Cadmium Battery होती हैं। इन बैटरीज में भी lead acid की भांति, जो कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था, lead acid बैटरीज की भांति ही पॉजिटिव प्लेट, नेगेटिव प्लेट और इलेक्ट्रोलाइट होता है। तो यानी कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने जो देखा था Nickel lead acid battery, उसमें भी तीन चीज़ें होती थी, पॉजिटिव प्लेट, नेगेटिव प्लेट और एल्कलाइन, जो कि एच टू एस ओ फोर होता था। तो यहाँ पर भी वैसे ही होता है। और अब हम लोग जो है देखेंगे कि वो कौन कौन सी चीज़, पॉजिटिव प्लेट किस चीज़ की होती है, नेगेटिव किस चीज़ की होती है और इलेक्ट्रोलाइट जो है वो क्या होता है। तो अभी हम लोग मेनली हमें फोकस करना है Nickel Cadmium Battery पे, तो हम लोग सीधे वहीं आते हैं Nickel Cadmium Battery के ऊपर। तो देखिए, Nickel Cadmium Cell जो है कि संरचना Nickel आयरन cell के समान ही होती है। चार्ज कंडीशन में पॉजिटिव प्लेट, यहाँ ध्यान रखना है, N आई ओ एच फोर तथा नेगेटिव प्लेट सी डी यानी कि Cadmium की होती है। इलेक्ट्रोलाइट के रूप में कॉस्टिक पोटास, उसका जो है रिप्रेजेंटेशन है के ओ एच का प्रयोग होता है। इस cell में रासायनिक क्रियाएं भी Nickel आयरन cell के से मिलती जुलती हैं। अभी हम लोग यहाँ पे रासायनिक क्रियाएं भी देख लेंगे। इलेक्ट्रोलाइट के ओ एच डिस्चार्जिंग के दौरान पॉजिटिव के आयंस और नेगेटिव ओ एच आयंस में स्प्लिट हो जाता है, ये डिस्चार्जिंग के दौरान। तो अभी देखिए, cell की डिस्चार्जिंग के समय निम्न रासायनिक क्रियाएं होती हैं पॉजिटिव प्लेट पर, और ध्यान रखना पॉजिटिव प्लेट किस चीज़ का है, एन आई ओ एच फोर का है। तो N आई ओ एच फोर प्लस जो हमारा क्या है, के ओ एच ना, कॉस्टिक पोटास यूज किया गया इलेक्ट्रोलाइट की जगह पे, तो वो दो पार्ट में ऑलरेडी स्प्लिटेड है, के और ओ एच के पार्ट में। तो क्या हो गया, टू के, टू के के साथ मिलके एन आई ओ एच टू बना लेता है और टू के ओ एच जो है वो हमारा अलग से बन जाता है जब हमारा डिस्चार्ज हो रहा है तब। ये पॉजिटिव प्लेट की बात है। नेगेटिव प्लेट पे क्या होता है, Cadmium और टू ओ एच ये दोनों आपस में मिलते हैं और C D O H two बना देते हैं, C D O H two बनाते हैं। फिर cell की जब चार्जिंग की जाती है उस समय पॉजिटिव प्लेट में क्या होता है, ऑब्वियस सी बात है रिवर्स डायरेक्शन में आ, हमारी जो है इक्वेशन चलनी चाहिए। तो N आई ओ एच टू प्लस टू ओ एच ये जब दोनों मिलते हैं तो हमें क्या बन, बन जाता है फिर से एन आई ओ एच फोर, जो कि पॉजिटिव प्लेट होती है। फिर नेगेटिव प्लेट पर क्या होता है, Cadmium C D O H two plus two के जो आपस में मिलते हैं और क्या बन जाता है, C D plus two के ओ एच बन जाता है। और सी डी हमारी क्या होती है, नेगेटिव प्लेट होती है और के ओ एच जो है हमारा इलेक्ट्रोलाइट होता है। तो ये अलग-अलग हो जाते हैं। तो यानी कि आपके चार्जिंग के समय जो है हमारा ऑब्वियस बात है ये दोनों रिएक्शन वर्क करती हैं और डिस्चार्जिंग के टाइम पे हमारी ये दोनों रिएक्शन जो है वो वर्क करती हैं। अब।
यहाँ पर जो है बैटरीज के बारे में थोड़ा और बात करें कि उनकी इम्पोर्टेंस क्या है और उनकी लाइफ क्या है। तो देखिए, हालाँकि nickel cadmium cell, lead acid battery और निकल आयरन cell की तुलना में बहुत ही महँगे होते हैं, लेकिन इनके कुछ फ़ायदे भी हैं। फ़ायदे क्या हैं? इनकी जो लाइफ है वो लगभग बीस साल यानी कि काफ़ी लंबी होती है। ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि ट्वेंटी ईयर्स या कह सकते हैं कि काफ़ी लंबी होती है। उसके बाद जो है कह सकते हैं can be stored for any period without any ill effect, यानी कि इसको जो है हम बहुत दिनों तक बिना किसी दुष्प्रभाव के जो है स्टोर करके रख सकते हैं, लंबे समय तक रख सकते हैं। फिर इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है वो बहुत ही कम होता है। फिर जो चार्जिंग का टाइम होता है, battery हमारे पास है और उसको हमें चार्ज करना है तो बहुत जल्दी क्या हो जाएगा, वो चार्ज भी हो जाता है। चार्जिंग का टाइम जो है वो बहुत ही कम होता है और चार्जिंग का रेट जो है वो काफ़ी हद अच्छा होता है, यानी कि हम उसको चाहें तो काफ़ी हैवी करंट भी प्रोवाइड कर सकते हैं। नॉर्मल ऑपरेटिंग करंट लगभग 20 गुना तक रखी जा सकती है, यानी कि अगर 10 एम्पियर की battery है तो हम उसको 200 एम्पियर दे के भी चार्ज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ इसके क्या थे, एडवांटेजेस थे। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और channel पर नए हैं तो channel को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।